Hello Taurus, मैं हूं Kirron Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए 2024 के last four months, that is September, October, November, December की रीडिंग। और अगर आप 2024 के first four months and next four months की रीडिंग देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के एंड में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, उन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। और अगर आप चाहें तो आप मेरा यूट्यूब चैनल भी विजिट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ 2024 के लास्ट फोर मंथ्स की रीडिंग शुरू करते हैं। और ओवरऑल की एनर्जीज अगर इन फोर मंथ्स की मैं देखूं तो यहाँ पे डिलीवरेंस का कार्ड कहीं बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज की बात करता है। डिलीवरेंस के कार्ड का लिटरल मीनिंग हम देखें तो किसी चीज़ की डिलीवरी होने की बात करता है, यानी कि किसी चीज़ के मिलने की बात करता है। अब देखिए सब Taurus के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई आइडिया अगर आप ढूंढ रहे थे, चाह रहे थे, वो आइडिया आपको मिल रहा है। किसी के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, किसी के लिए प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है। अगेन देखिए, जिस भी चीज़ को लेकर आप एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, चाह रहे थे, कहीं वही या फिर उससे भी अलग कोई चीज़ आपको इन फोर मंथ्स में डिलीवर होती हुई दिख रही है, मिलती हुई दिख रही है और कहीं एक बहुत पॉजिटिविटी भी रहती हुई दिख रही है। लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड कहीं रिलीफ की भी बात करता है। होता है ना किसी चीज़ के लिए जब हम बहुत एफर्ट कर रहे होते हैं एंड इन द प्रोसेस जब हम नाउमीद भी बीच बीच में हो रहे होते हैं, परेशान भी हो रहे होते हैं, तो जब वो चीज़ मिल जाती है एक सुकून मिलता है, एक you know बहुत बड़ा रिलीफ मिलता है। तो कहीं you know एक रिलीफ भी आपको इन फोर मंथ्स में या इन फोर मंथ्स के एंड तक मिलता हुआ दिख रहा है। और ये सबके लिए डिफर करेगा, सबके लिए अगेन मैं कहूँगी डिफरेंट लाइफ के एरियाज हो सकते हैं जिसको लेकर एक रिलीफ आपको मिल रहा है। और यही और कहीं ये कार्ड रिलीज़ की भी बात करता है, यानी कि किसी चीज़ को अगर आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था, आप लेट गो करना चाह रहे थे, नहीं कर पा रहे थे, तो कहीं लेट गो भी आप किसी चीज़ को करते हुए दिख रहे हैं। अब ये भी सब Taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए आपकी सोच हो सकती है, आपके बिलीफ सिस्टम्स हो सकते हैं, किसके किसी के लिए कोई you know emotional level पे थॉट प्रोसेस हो सकता है जिसको आप नहीं लेट गो कर पा रहे थे, तो कहीं इन फोर मंथ्स के एंड में आप उसको लेट गो करते हुए दिख रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी इन फोर मंथ्स में ही आप लेट गो करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, रिलेशनशिप के लिए कोई चीज़ हो सकती है जिसको आप रिलीज़ कर रहे हैं। और ये कार्ड कहीं एक फिर से मैं कहूँगी बहुत पॉजिटिव एनर्जीज़ की बात करता है। तो कहीं जो भी चीज़ें पीछे आपको सर्व नहीं कर रही थी या किसी भी लेवल पे बॉदर कर रही थी, आप लेट गो करना चाह रहे थे, नहीं कर पा रहे थे, तो कहीं इन फोर मंथ्स में आप लेट गो भी करते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से रिपीट कर दूँ, तीन चीज़ें ये कार्ड कहता है। एक तो किसी चीज़ के डिलीवर होने की, मिलने की बात करता है।
दूसरा, एक रिलीफ महसूस करने की बात करता है किसी भी चीज़ को लेकर। तीसरा, you know, किसी चीज़ को रिलीज़ करने की या लेट गो करने की बात करता है। अभी मैंने बताया कोई भी चीज़ हो सकती है और इस रिलीज़ की वजह से भी एक रिलीफ बहुत सारे Taurus के लिए रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ये तीनों ही चीज़ें हो सकती हैं, कुछ के लिए तीनों में से कोई एक या कोई दो चीज़ें रह सकती हैं। और देखिए ओवरऑल की एनर्जीज बहुत अच्छी रह रही हैं, लेकिन इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग उतनी ग्रेट नहीं रहती हुई दिख रही है, या फिर मैं कहूँगी एक मिक्स सी एनर्जीज इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग के लिए रह रही है। यहाँ पे द हर्मिट का कार्ड एक अकेलापन चाहने की या फिर एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है। और देखिए ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। पीछे अगर आप चीज़ों से, लोगों से विड्रॉ कर रहे थे तो इस टाइम पीरियड में आप हो सकता है कि उसी एनर्जीज में से खुद खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं, निकल रहे हैं। एंड Uh, कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए मैंने अभी आपको कहा कि बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है। Actually I was thinking this is tower card, ये हर्मिट कार्ड है, तो इसके हिसाब से देखें तो ठीक ठाक रहेगा, बहुत ग्रेट नहीं रहेंगे ये फोर मंथ्स की स्टार्टिंग, लेकिन बहुत कुछ ख़राब भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। डीपर लेवल के लिए द रिबेल का कार्ड कहता है कि आप जो भी चीज़ें आपको लिमिट कर रही हैं, जो भी चीज़ें आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं, कहीं उनको ओवरकम करना चाह रहे हैं, कहीं you know उनको आप उनसे बाहर निकलना चाह रहे हैं। रिबेल का card literally you know against the tide जाने की बात करता है। और I don't know इस कार्ड को आप लोग कितना देख पा रहे हैं, जो फिगर हैं उनके पैरों में चेन्स हैं, इनफैक्ट टूटी हुई चेन्स हैं। तो जैसे होता है ना कि जो भी बेड़ियाँ मुझे बांध रही थी मैंने वो तोड़ दी, तो ऐसी सी एनर्जीज Taurus रहती हुई दिख रही हैं। अब ये बेड़ियाँ सब Taurus के लिए डिफर करेंगी, कुछ के लिए कोई कनेक्शन, कोई रिलेशनशिप, कुछ के लिए आपका थॉट प्रोसेस, इनफैक्ट मैं कहूँगी negative thought process, negative belief system, कुछ के लिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है। हो सकता है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत रूल्स, बहुत रेगुलेशंस चल रहे थे तो आप उनको तोड़ रहे हैं, या फिर अगर आप जॉब छोड़ के बिजनेस करना चाहते हैं तो देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको तोड़कर आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर निकल रहे हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ आप थोड़ा सा you know एक बैक स्टेप ले रहे हैं, एक बैक सीट ले रहे हैं, उतना ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, या फिर ऐसी एनर्जीज में पीछे आप थे तो खुद को आप बाहर निकालना चाह रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, बट यस कुछ ख़राब भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। एक मिक्स सी एनर्जीज है। In fact the hermit and the rebel के कार्ड कहीं कॉन्ट्ररी सी एनर्जीज की बात करते हैं। सरफेस लेवल पे हो सकता है कि आप इतना पार्टिसिपेट किसी भी चीज़ में नहीं कर रहे हैं, इतना नहीं इन्वॉल्व हो रहे हैं, उतना एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, लेकिन मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि बस जैसे होता है ना फोड़ डालो, मतलब सब चीज़ को तोड़ के जो भी चीज़ रिस्ट्रिक्ट कर रही है बस इनसे निकल जाओ, इन बंधनों से, इन बेड़ियों से निकल जाओ और जो चाहते हैं उसको करो, अपने टर्म्स एंड कंडीशंस पे ज़िंदगी जियो, अपने हिसाब से चीज़ों को करो। तो कहीं ऐसी सी एनर्जीज आप मन ही मन महसूस कर रहे हैं और उसी से रिलेटेड हो सकता है कि एक इंट्रोस्पेक्टिव मूड में या एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में आप रह रहे हैं, सोच रहे हैं कि भाई कैसे किया जाए, क्या किया जाए। And mid of these four months के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि छोटे मोटे चैलेंजेस या फिर कुछ के लिए थोड़े से बड़े चैलेंजेस रह सकते हैं, लेकिन कोई भी चीज़ आपको बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं कर पा रही है, क्योंकि स्ट्रेंथ का कार्ड बहुत ज़बरदस्त एक स्ट्रेंथ की बात करता है। और जब ये स्ट्रेंथ हमारे पास होती है, यकीन मानिए जो इश्यूज मसले होते हैं ना वो बड़े ही छोटे हो जाते हैं। और जब हम वीक हो जाते हैं ना तो छोटे छोटे इश्यूज मसले भी ना इतने बड़े लगने शुरू हो जाते हैं। इसीलिए कहते हैं कि प्रॉब्लम का कोई साइज़ नहीं होता है। कई बारी छोटी छोटी प्रॉब्लम ना हमारे माइंड बहुत बड़ी बना देता है और हम बहुत महसूस करने लगते हैं, बहुत परेशान होते हैं। कई बारी बड़े बड़े इश्यूज़ हम you know ऐसे निकल जाते हैं उसमें से जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो, क्योंकि उस टाइम पे हम बड़े पॉजिटिव होते हैं या फिर बड़ा एक स्ट्रेंथ के साथ हम चीज़ों को डील कर रहे होते हैं। एंड डीपर लेवल के लिए इनर वॉइस का कार्ड कहता है कि आप बहुत विजडम से चीज़ों को कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, एक विजडम रह रही है, अपनी गट फीलिंग को सुन रहे हैं, सुनना चाह रहे हैं और अपनी अंतर्मन की आवाज़ को फॉलो कर रहे हैं। और कहीं देखिए इस टाइम पीरियड में भी आप फुल्ली एक्टिव होकर चीज़ों को नहीं कर रहे हैं। जैसे कि हमने देखा इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, बहुत एक सरफेस लेवल के लिए, एक्सटर्नल लेवल के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स वाली एनर्जीज नहीं दिख रही हैं। हालांकि मन ही मन एक कंप्लीटली कंट्रास्ट एनर्जीज दिख रही हैं जहाँ पे बहुत ज़बरदस्त एक्शन इनिशिएटिव आप लेना चाह रहे हैं और कहीं mid of these four months में कहीं सरफेस लेवल पे आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, लेकिन मन ही मन आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, यानी कि रिवर्स होता हुआ दिख रहा है mid of these four months में। आप हर चीज़ के डीप में जा रहे हैं, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं। कहीं you know आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इम्पल्सिव नहीं होना, जल्दबाजी नहीं करनी, हर चीज़ को सोचना है, एनालाइज करना है। एनालाइज नहीं, कहीं विजडम ज़्यादा ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है, तो मतलब वाइजली चीज़ों को डील करना है, ऐसी एनर्जीज रह रही हैं। और यहाँ पे देखिए जो भी पीछे चैलेंजेस रहे अगर, तो उनको भी आप ओवरकम करते हुए दिख रहे हैं। I don't know इस कार्ड को आप लोग कितना देख पा रहे हैं। इसमें जो फिगर है ना वो लॉइन के पास बैठी हैं, लॉइन को हक कर रही हैं, लॉइन के मुंह में उन्होंने हाथ डाला हुआ है। तो कहीं ये कार्ड यही कहता है कि चैलेंजेस को आपने ओवरकम कर लिया है, जो भी इश्यूज मसले हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ ओवरकम कर पा रहे हैं, कर रहे हैं, इन द प्रोसेस है, या फिर कर लिया है। And end of these 4 months के लिए हीलिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली हीलिंग की बात करता है, एक सुकून की बात करता है। जो भी इश्यूज मसले पीछे रहे उनकी कहीं अगेन मैं कहूँगी हीलिंग होने की बात करता है, या फिर आप अपनी हीलिंग पे फोकस कर रहे हैं। एंड कहीं इन 4 मंथ्स के एंड में थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप करंट सिचुएशन पे इतना नहीं फोकस करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म की प्लानिंग आप ज़्यादा करना चाह रहे हैं, लेकिन उसी से रिलेटेड इश्यूज और मसले रह सकते हैं। यानी कि आप फ्यूचर पे फोकस करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से आप नहीं बना पा रहे हैं। किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट रहता हुआ दिख रहा है एंड कहीं ये वेट भी थोड़ा सा मुश्किल रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, मैं अदरवाइज़ मुश्किल किसी भी चीज़ के होने की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन टाइम बड़ा फ्लेक्सिबल होता है। जब अच्छे पल होते हैं ना तो इतनी जल्दी निकल जाता है, पता ही नहीं लगता। और जब भी, भी किसी चीज़ का इंतज़ार होता है या फिर चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती हैं, तब वो ही टाइम ना हमें बड़ा लंबा लगने लगता है। तो मैं आपको सिर्फ यही कह रही हूँ कि किसी चीज़ का इंतज़ार रह सकता है, ये इंतज़ार सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए फ़ोन कॉल हो सकती है, मैसेज हो सकता है, न्यूज़ हो सकती है, और कुछ के लिए जो भी आप करना चाहते हैं उसी से रिलेटेड राइट टाइम का इंतज़ार हो सकता है। कुछ के लिए जो भी एफर्ट्स आपने करे उनके पॉजिटिव रिजल्ट्स के मिलने का इंतज़ार हो सकता है। तो कहीं किसी भी चीज़ का इंतज़ार आप कर रहे हैं और थोड़ा-सा इस इंतज़ार में आप बेसब्रे हो रहे हैं, इम्पेशेंट हो रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए हीलिंग का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे रह रहा हो, कहीं डीपर लेवल के लिए एक हीलिंग आपकी हो रही है या फिर एक हीलिंग आप करना चाह रहे हैं। एंड यस, फिर से मैं आपको बता दूं कि ये कार्ड कहीं लॉन्ग टर्म गोल्स भी बनाने की बात करता है, फ्यूचर पे फोकस करने की बात करता है जो कि आप करना चाह रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो कहीं उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। ओवरऑल की एनर्जीज़ के लिए मैंने आपको बता ही दिया, डिलीवरेंस का कार्ड किसी चीज़ के डिलीवर होने की बात करता है, मिलने की बात करता है, एक रिलीफ, एक सुकून महसूस करने की बात करता है, साथ ही साथ किसी भी चीज़ को रिलीज़ भी यानी कि लेट गो भी करने की बात करता है। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए 2024 की रीडिंग, और नीचे कमेंट सेक्शन पे मुझे ज़रूर बताएं कि ये रीडिंग आपको कैसी लगी।